हेलो एडिवान वेलकम बैक पर अपसारा की जहां मैंने बहुत दिनों से कुछ शूट नहीं किया व्लोग नहीं बनाया थोड़ा वीजी थी और मन भी नहीं होता है फिर बनाने का पता नहीं क्यों तो आज में एक नहीं व्लोग बना रही हूं और मैं भी जाओंगे थोड़ा बाहर पापा के लिए फोन लेने उनका जो पुराना फोन था वो खड़ाब हो गया है मतलब टूट गया है तो नया फोन लेना है उनके लिए तो वहीं लेने जाओंगे मैं थोड़ी देर में तो मैं रेडी होके निकल गई फोन लेने के लिए और मैंने वहां पर जाके तो क पॉसिबल नहीं था इसलिए फिर में सिधा अटो लेके घर चले गई और घर आके फिर मैंने पापा को उनका फोन दिया और आप लोग को मेरे पापा को देखने का बहुत जाधा मन था तो यह मेरे पापा फाइनली और यह रहा उनका फोन और यह कवर है ममी के फोन के लिए उनका पुराना वाला जो कवर था वो खड़ाब हो गया था तो इसलिए मैं फिर उनके लिए भी कवर लेके आई मैं बहुत ज़्यादा थग गई बहार इतना ज़्यादा दूब हो रहा है कि वह जब मैं गैसी तब थोड़ा मौसम ठीकता ल को आपर ममी करनी हो फोन अच्छा लग रही है यह कंश कलर और यह नेक्स्ट टे मैं अपने सारे यहरिंग्स फगेरा चूरी वगेरा ठीक से रख रही थी यह सब जो मैंने एट में पहना था या रिस्टिंट जो मैंने पहना था उन सब को मैंने बस पहन के इसे बहार ही अदर जोंदर घूम रहे थे किसी का तो एक एक जो खो भी गया है, चूरी नहीं मिल रहे है, किसी का यरिंग्स नहीं मिल रहे है तो फिर मैंने सूझा है, कि मैं सब को सेट कर देती हूँ अच्छे से तो मैं सुभे वही सब लेके बैठ गई तो सब कुछ मैं इसे box इसमें रखती हूँ तो मुझे easily मिल जाते हैं कहीं जाते time और यहाँ पे भी कुछ extra जो चूरिया थे वो सब मैंने रख दिया और यह देखे इसको तो back के अंदर घुस नहीं है मतलब कोई भी बैक अगर इसको देख जाए तो यह उसमें घुसे गई घुसे का बचपन से पता नहीं क्यों और शाम को मैंने यह एक dessert item बनाया पता नहीं इसको क्या बोलते हैं मैंने facebook में देखके बनाया स्टेमई से बनता है यह तो ठीक ठाक बना था इस तो भी हम लोग जा रहे हैं मार्केट शॉपिंग करने तो रेडी हो कि फिर तिखाती हूं तो आज बैसिकल हम लोग जाएंगे पापा के लिए शॉपिंग करने तो फिर वहां जाके मिलते हैं और यहीं कि मम्मी जानी है हुच बोधी जाजा दूप करें आचивается मिया और मम्मी दूसरे रास्ता से जा रहे हैं और पापा दूसरे रास्तसे चले हैं कि हम इधर कुछ काम है अभी तक दूप नहीं था जैसे घर से निकले बहुत जादा थो पुट के अचानक से तो शॉपिंग बगरा करने के बाद मम्मी और मुझे थोड़ा जालमुरी खाने का मन हो रहा था तो ये अंकल हुए पे थे और इनके पास बहुत सारे चीजे थे मतलब बहुत अच्छा बनाया इन्होंने खा के एकदम मज़ा आगे अतना टीस्टी बनाया था शाम हो गया है और हम रगा गढ़र अब ही कश्ट आया तो ममी ने又 हुदा चाय बना हो और इसके साथ मैं सोचे हैं आज ये में फ्राई कर दो तो इसमें हम लोग ने पहले चाय बनाया था इसलिए ऐसा हो रहा है अभी थोड़ी दिर पहले बनाया थे इसमें और इसके साथ मैं ये फ्राई करूँगे आज तो ये थे चीज फिंगर मतलब वेजिटेबल और चीज फिंगर टाइब का कुछ तो मैंने यहां से कुछ फ्राई करने के लिए रख दिया और कुछ मैंने वापस फ्रीजर में रख दिया क्योंकि चीज का समाने और इतना सारा एक साथ नहीं खाया जाएगा तो इसलिए और यह सब अगर घर में लाके रखते हैं तो बहुत ही इजी होता है कोई आते टे मतलब नहीं सोचना नहीं पड़ता है कि क्या दे मस निकालके फ्राई करके दे तो हो गया और टेस्टी भी रहता है खाने में तो मैंने यह फ्राई कर लिया और चीज थे तो थोड़ा से मतलब टूट भी गया था मेरे से लेकिन खाने में बहुत जाद अच्छा था हेलो गाइस तो यह रहा पापा का शॉपिंग मैंने सुचा में दिखा देती हूँ अब हम लोगों का शॉपिंग दिखाती हूँ तो पापा का भी मैंने सुचा दिखा देती हूँ और हमने एंबलगर से शॉपिंग किया है तो वहां पे मैंने कुछ शूट नहीं कि आपने लिया और एक यह शर्ट यह इसे हाप शर्ट है है अब इससे लिया है और एक यह टी-शिट अट यह टीशिट भी लिया है और लास्ट यह है एक ट्रैक पेंटी या कुछ बोलते हैं इसको यह वाला तो यह और इस वर सब कुछ पापा ने ब्लैक ब्लैक ले लिया तो यह सब कुछ पापा का और आज बस उनका ही शॉपिंग हुआ हम लोगोंने कुछ नहीं लिया तो बस इत देखने बैट गई ये मूवी बहुत ही जादा अच्छा है किस किस ने देखा है मुझे प्लीज बताना कमेंट करके मुझे तो बहुत अच्छा लगा यह मैंने फोन में भी देखा है फिर टीवी में भी दो तीन बार देखा है मतलब बोर्ड नहीं होती हूं इस टाइप का आज कर लोगी तक वीडियो चलेगे तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और मेरे जैनल को सब्सक्राइब करें ओके बाई